बिहार दैनिक न्यूज चैनल पर आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। Nios के अंतर्गत डीएलएड का कोर्स कर रहे जितने भी अप्रशिक्षित शिक्षक हैं, अगर वह फेल हो गए हैं तो 26 की विशेष परीक्षा में वे शामिल हो सकते हैं। Nios द्वारा ली जाने वाली डीएलएड की परीक्षा में जो अभ्यर्थी अनुत्तीर्ण हो चुके हैं, उन परीक्षार्थियों को दोबारा परीक्षा देनी होगी। ऐसे अभ्यर्थी के लिए विशेष परीक्षा का आयोजन 26 से 30 मार्च तक किया जाएगा। विशेष परीक्षा में 501 से 505 विषय कोड वाले परीक्षार्थी शामिल होंगे। Nios की माने तो डीएलएड के चार सेमेस्टरों की परीक्षा अलग अलग तिथियों में ली गई। इन परीक्षाओं में जो परीक्षार्थी किसी विषय में फेल हो गए हैं, वे विशेष परीक्षा में शामिल होंगे। विशेष परीक्षा देने के बाद ही उन्हें फाइनल रिजल्ट दिया जाएगा। प्रदेश भर में विशेष परीक्षा में कुल पच्चीस हजार सात सौ परीक्षार्थी शामिल होंगे। विशेष परीक्षा का आयोजन केवल पटना में ही किया जाएगा। इसके लिए कुल 26 केंद्र बनाए गए हैं। इन संबंध में सभी जानकारी परीक्षार्थी को दी जा रही है। तो दोस्तों, आपने देख लिया कि Nios के अंतर्गत डीएलएड का कोर्स कर रहे फेल परीक्षार्थियों के लिए 26 से होगी विशेष परीक्षा। इनमें कोर्स कोड 501 से 505 में फेल हुए परीक्षार्थी शामिल हो पाएंगे। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। मैं आपसे विदा लेता हूं। जय हिंद, जय भारत।